स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई? ए वर्ष उन्नीस में, बी वर्ष 1970 में, सी वर्ष 1974 में या डी वर्ष 1978 में। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए वर्ष उन्नीस में। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान प्राकृतिक संसाधनों, पर्यावरण एवं आपदा प्रबंधन के लिए रिमोट सेंसिंग, जियो इंफॉर्मेटिक्स और जीपीएस तकनीक के क्षेत्र में अनुसंधान, उच्च शिक्षा एवं प्रशिक्षण के लिए एक संस्थान है। इस संस्थान की स्थापना वर्ष उन्नीस में भारतीय अंतरिक्ष विभाग के तहत की गई थी। यह देहरादून, उत्तराखंड में स्थित है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? A Lucknow, B Kolkata, C Pune, D New Delhi. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी कोलकाता। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मुख्य रूप से रेलवे के लिए भारत में उपलब्ध कोयला भंडार की खोज के उद्देश्य से वर्ष अठारह सौ इक्यावन में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की गई थी। इन वर्षों में यह संस्था न केवल देश में विभिन्न क्षेत्रों के लिए आवश्यक भूविज्ञान सूचनाओं के भंडार के रूप में विकसित हुई, बल्कि इसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान को स्थापित करते हुए भूवैज्ञानिक संगठन का दर्जा भी प्राप्त किया। जीएसआई का मुख्य कार्य राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक सूचना और खनिज संसाधन मूल्यांकन और आधुनिकीकरण संबंधी कार्य करना है। इसका मुख्यालय कोलकाता में है और देश के लगभग सभी राज्यों में राज्य इकाई कार्यालय तथा लखनऊ, जयपुर, नागपुर, हैदराबाद, शिलांग और कोलकाता में इसके छह क्षेत्रीय कार्यालय अवस्थित हैं। वर्तमान में जीएसआई खान मंत्रालय की एक सहायक संस्था के रूप में कार्य कर रहा है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में Masan Holi मनाई जाती है? A Mirzapur, B Amethi, C Gorakhpur, D Varanasi. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी वाराणसी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में वाराणसी में दो दिवसीय विशेष कार्यक्रम Masan Holi मनाई गई। इस दौरान भक्त एक दूसरे पर अंतिम संस्कार की अग्नि की राख और गुलाबी पाउडर यानी गुलाल डालते हैं। इस आयोजन को मृत्यु का जश्न मनाने के तौर पर भी देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि वाराणसी में Masan Holi की रस्म होलिका प्रहलाद की पौराणिक घटना को चिता की राख के साथ मनाई जाती है। वाराणसी की Masan Holi में राख का उपयोग जीवन की अल्पता और इस भौतिकवादी विश्व में व्यक्ति के अस्तित्व की चक्रीय प्रकृति का प्रतीक है। ऐसा माना जाता है कि Masan Holi में उपयोग की जाने वाली राख में शुद्धिकरण गुण होते हैं, जो शरीर, मन और आत्मा की अशुद्धियों को साफ करते हैं। होली के दौरान एक दूसरे को राख लगाकर लोग आध्यात्मिक कायाकल्प और आंतरिक शुद्धि चाहते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में पांच हिमनदी झीलें स्थित नहीं हैं जो विस्फोट बाढ़ के प्रति अत्यधिक संवेदनशील हैं? A Dehradun, B Pithoragarh, C Chamoli, D Tehri. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए देहरादून। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने राज्य में पांच हिमनद झीलों का जोखिम मूल्यांकन एवं सर्वेक्षण करने के लिए विशेषज्ञों की दो टीमों का गठन किया है, जो बाढ़ के प्रकोप के प्रति अत्यधिक संवेदनशील है। यह प्रस्तावित किया गया है कि टीमें मई जून 2024 में इन झीलों पर अपना काम शुरू कर देंगी। हिमालयी राज्यों की 188 हिमनद झीलों में से 13 उत्तराखंड में स्थित हैं। फरवरी 2021 में उत्तराखंड में चमोली जिले में एक हिमनद झील का विस्फोट हुआ, जिससे ऋषिगंगा पर एक छोटी जल विद्युत परियोजना बह गई तथा अचानक बाढ़ आ गई, जिससे कई लोगों की मौत हो गई। उत्तराखंड की तेरह हिमनद झीलों को ए, बी एवं सी के रूप में वर्गीकृत किया गया है, जिनमें ए अत्यधिक संवेदनशील है। उत्तराखंड में तेरह हिमनद झीलों में से श्रेणी ए में पांच अत्यधिक संवेदनशील, श्रेणी बी में चार संवेदनशील और श्रेणी सी में चार अपेक्षाकृत कम संवेदनशील आती हैं। पांच अति संवेदनशील झीलों में से चार पिथौरागढ़ जिले में और एक चमोली में है तथा चार संवेदनशील झीलों में से दो पिथौरागढ़ में एवं एक एक चमोली व टिहरी में है। अगला प्रश्न है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? A Jayaprakash Narayan, B Bhagat Singh, C Chandrashekhar Azad, D Lala Hardayal. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी चंद्रशेखर आजाद। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना वर्ष 1928 में की गई थी। इसे चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य भारत में एक समाजवादी गणतंत्रवादी राज्य की स्थापना करना है। अगला प्रश्न है, पवन ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान किस राज्य को पीछे छोड़कर नंबर एक राज्य बन गया है? A Gujarat, B Tamil Nadu, C Maharashtra, D Karnataka. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी तमिलनाडु। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल के दिनों में राजस्थान ने 26,800 मेगावाट से अधिक स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता के साथ हरित ऊर्जा में भारत के परिवर्तन का नेतृत्व किया है। राजस्थान ने वर्ष 2023 से 24 के पहले 10 महीनों में उनतालीस मिलियन यूनिट हरित ऊर्जा का उत्पादन किया, जो वर्ष 2019 से 20 की इसी अवधि की तुलना में तीन गुना अधिक है। राजस्थान में नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का योगदान इसके विद्युत उत्पादन क्षमता का चौसठ दशमलव पाँच प्रतिशत है, जो इसके ऊर्जा पोर्टफोलियो में गुजरात के सैंतालीस प्रतिशत नवीकरणीय ऊर्जा मिश्रण से काफी अधिक है। पवन ऊर्जा उत्पन्न करने में राजस्थान पहले ही तमिलनाडु को पीछे छोड़कर नंबर एक राज्य बन गया है।
अगला प्रश्न है, पाकिस्तान की मांग को लेकर Muslim League ने किस तिथि को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था? ए 14 अगस्त 1946, बी 16 अगस्त 1946, सी 18 अगस्त 1946 या डी 20 अगस्त 1946। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी 16 अगस्त 1946। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। 12 अगस्त 1946 को वायसराय ने जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया। इसके विरोध में Muslim League ने 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की शुरुआत की। इसके आधार पर संपूर्ण भारत में भीषण सांप्रदायिक दंगे हुए और बड़ी संख्या में लोग मारे गए। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने 16 अगस्त को भारतीय इतिहास का काला दिवस कहा था। अगला प्रश्न है, Panchamrit Lakshya के अनुसार भारत का लक्ष्य किस वर्ष तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करना है? ए 2050, बी 2060, सी 2070 या डी 2080। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी 2070। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। UNF triple C COP twenty six में प्रधानमंत्री ने पांच Panchamrit Lakshya का अनावरण किया, जिनमें शामिल हैं वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता हासिल करना, वर्ष 2030 तक भारत की 50% ऊर्जा आवश्यकता को नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से पूरा करना, वर्ष 2030 तक अर्थव्यवस्था में कार्बन तीव्रता को वर्ष 2005 के स्तर से 45% कम करना, वर्ष 2030 तक कुल अनुमानित कार्बन उत्सर्जन को 1 बिलियन टन तक कम करना, वर्ष 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करना। अगला प्रश्न है, PM-Kusum के किस घटक में बंजर या परती भूमि पर विकेंद्रीकृत सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करना शामिल है? ए घटक ए, बी घटक बी, सी घटक सी या डी घटक डी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए घटक ए। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। PM-Kusum भारत सरकार द्वारा वर्ष 2019 में शुरू की गई एक प्रमुख योजना है, जिसका प्राथमिक उद्देश्य सौर ऊर्जा समाधानों को बढ़ावा देकर कृषि क्षेत्र में बदलाव लाना है। घटक घटक ए, किसानों की बंजर या परती या चरागाह या दलदली या कृषि योग्य भूमि पर 10,000 मेगावाट के विकेंद्रीकृत ग्राउंड या स्टिल्ड माउंटेड सौर ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना। घटक बी, ऑफ ग्रिड क्षेत्रों में 20 लाख स्टैंड अलोन सौर पंपों की स्थापना। घटक सी, 15 लाख ग्रिड से जुड़े कृषि पंपों का सोलराइजेशन, व्यक्तिगत पंप सोलराइजेशन और फीडर लेवल सोलराइजेशन। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। वायुमंडलीय नदियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ए, वायुमंडलीय नदियां आकाश में नदियों की भांति वायुमंडल में अपेक्षाकृत लंबे सकरे क्षेत्र हैं जो जलवाष्प को प्रवाहित करते हैं। बी, पाइनएप्पल एक्सप्रेस नामक एक उल्लेखनीय वायुमंडलीय नदी हवाई के पास से उष्मा तथा नमी ग्रहण करती है। सी, वायुमंडलीय नदियां सामान्यतः अत्यधिक उष्णकटिबंधीय उत्तरी प्रशांत या अटलांटिक, दक्षिण पूर्वी प्रशांत और दक्षिण अटलांटिक महासागरों में पाई जाती है। या डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।